Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 16 मई और आज के इस वीडियो में हम 16 मई से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के Current Affair का ऑडियो भी मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी किए गए एक रिपोर्ट जिसका नाम है माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट, इसके अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस ये किस देश ने प्राप्त किया है? तो सबसे ज़्यादा रेमिटेंस प्राप्त करने के मामले में अपना देश भारत ये रहा है टॉप पर। अब यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है रेमिटेंसेज, ये होता क्या है? तो इसे आप हिंदी में कह सकते हैं धन प्रेषण। तो भारत का जब कोई भी व्यक्ति, आप कह सकते हैं जब कोई भी प्रवासी अपने मूल देश में बैंक, डाकघर या ऑनलाइन ट्रांसफ़र के ज़रिए पैसे भेजता है तो उसे रेमिटेंस कहा जाता है। कहने का मतलब है कि भारत का मान लीजिए कोई व्यक्ति है या आप ही का कोई रिश्तेदार है जो कि विदेशों में रहता है, विदेशों में तो रहता है लेकिन अपने ही देश के, मतलब कि मूल देश में, मूल देश क्या हुआ भारत, क्योंकि ये भारत का नागरिक है, मूल देश के बैंक में, डाकघर में या ऑनलाइन ट्रांसफ़र के ज़रिए जब ये पैसे भेजेगा तो उसे रेमिटेंस कहा जाता है, यानी कि धन प्रेषण। और धन प्रेषण के मामले में ही अपना देश भारत ये टॉप पर है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को 2020 में, मतलब कि जो बीता वर्ष था, इसमें कुल तिरालीस, सॉरी, तिरासी यानी कि 83 बिलियन रेमिटेंस के रूप में प्राप्त हुए हैं, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में कम है, मतलब कि इसमें 0.2% की गिरावट आई है। और भारत को प्राप्त होने वाले रेमिटेंस में गिरावट का प्रमुख कारण माना जा रहा है संयुक्त अरब अमीरात से प्राप्त होने वाले रेमिटेंस में आई 17% की कमी। फिर भी रेमिटेंस प्राप्ति के मामले में भारत तो पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है चाइना और तीसरे स्थान पर रहा है मैक्सिको। ऐसी रिपोर्ट जारी की है वर्ल्ड बैंक ने, जिसकी स्थापना 1944 में हुई थी, लेकिन इसने अपना जो संचालन है ये शुरू किया था 1945 से। हेडक्वार्टर स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। इसके अध्यक्ष हैं डेविड मलपास और इसकी जो सीएफओ है, एमडी सीएफओ, ये है भारतीय मूल की अंशुला कांत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चे में रहा बी वन सिक्स वन सेवन, ये क्या है? तो ये कोरोना का एक नया स्ट्रेन है। कोरोना वायरस का एक नया स्ट्रेन देखा जा रहा है जिसे बी वन सिक्स वन सेवन नाम दिया गया है। और माना जा रहा है कि ये जो संस्करण है इसका, ये बेहद ही खतरनाक होगा, जो कि भारत में जो तीसरी वेव आने वाली है, तो इस तीसरी वेव का कारण भी ये बन सकता है। यदि हम बात करें डब्ल्यू एच ओ की, तो स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 में। हेडक्वार्टर स्थित है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष हैं टेड्रोस अधानोम। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी परिषद में भारत के जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्हें अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मलेरकोटला को राज्य के 23वें जिले के रूप में घोषित किया है? तो हाल ही में पंजाब के जो मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह, इनके द्वारा पंजाब के इस 23वें जिले की घोषणा की गई है जिसका नाम है मलेरकोटला।
और ये जो नया जिला है ये संगरूर जिले से अलग करके बनाया गया है। मलेरकोटला जो कि एक मुस्लिम बहुल इलाका है, ये बन चुका है पंजाब का तेईसवां जिला। हालांकि इस सरकार ने इसकी घोषणा तो पहले ही कर दी थी 2017 में कि हम जल्द ही मलेरकोटला को एक नया जिला बनाएंगे, जो कि बना चुकी है। तो यदि हम बात करें पंजाब की, जो कि पांच नदियों का संगम है, मुख्यमंत्री हैं अभी मैंने बताया है कैप्टन अमरिंदर सिंह, राज्यपाल हैं बीपी सिंह बदनौर। और आप यदि करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में जो करनाल जिला प्रशासन है इसके द्वारा ऑक्सीजन ऑन व्हील्स की शुरुआत की गई है। जो बॉलीवुड अभिनेता हैं सोनू सूद, इन्हें पंजाब का स्टेट आइकन भी नियुक्त किया गया है। इसके अलावा गोल्डन टेम्पल कहाँ है? अमृतसर में। जालियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था, कब हुआ था? तेरह अप्रैल 1919 में। तो जालियांवाला बाग और बाघा बॉर्डर ये सभी स्थित है पंजाब में ही। जो तीन कृषि कानून थे इसके विरोध में विधेयक लाने वाला पहला राज्य ये पंजाब ही था। नेपाल के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नेपाल के फिर से प्रधानमंत्री ये बन गए हैं केपी शर्मा ओली। अभी एक दो दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो केपी शर्मा ओली है इन्होंने अपना विश्वास मत खो दिया था, जिसके कारण इन्हें प्रधानमंत्री के पद से हटना पड़ा था। तो यहाँ की जो राष्ट्रपति है विद्या देवी भंडारी, इन्हें इनके द्वारा इन्हें समय दिया गया था तेरह मई तक का कि जिसके पास भी बहुमत हो, जिन्हें सरकार बनानी है वे आएँ और अपने समर्थन के साथ सरकार बना सकते हैं। लेकिन किसी भी पार्टी के पास पूरा बहुमत नहीं था, तो इसने अपनी सूझबूझ से, मतलब कि संविधान के एक आर्टिकल का ही उपयोग करके इन्होंने केपी शर्मा ओली को दोबारा से प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। हालांकि इन्हें तीस दिन के भीतर सदन में बहुमत का समर्थन प्राप्त करना होगा और यदि नहीं कर पाते हैं तो फिर से ये प्रधानमंत्री के पद से हट जाएंगे। ऐसी कंडीशन में क्या होगा? ऐसी कंडीशन में नेपाल में फिर से चुनाव आयोजित किए जाएंगे। यदि हम बात करें नेपाल की तो इसकी राजधानी काठमांडू, काठमांडू में ही हेडक्वार्टर स्थित है सार्क का और यहाँ की करेंसी है नेपाली रुपया। प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर तो मैंने बता ही दिया है। भारत और नेपाल के बीच एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम है सूर्य किरण। अच्छा, नेपाल जो कि दुनिया की सर्वोच्च चोटी है, इसकी ऊंचाई कितनी है? तो नए सर्वे के अनुसार इसकी चोटी है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस और पॉइंट सिक्स का इसमें इजाफा हुआ है। ये सर्वे नेपाल और चाइना के द्वारा किया गया था। यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में एक पर्वतारोही हैं जिनका नाम है कामी रीता शेरपा, ये बिलोंग करते हैं नेपाल से ही और माउंट एवरेस्ट पर 25 बार चढ़ाई करने वाले ये पहले व्यक्ति भी बन गए हैं। तो इनका नाम भी आप ज़रूर याद रखेंगे। अब यहाँ से एक आप मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रख सकते हैं। देखिए, नेपाल के उत्तर में यदि आप देखेंगे तो चाइना है, दक्षिण में देखेंगे तो इंडिया है। हाल ही में चाइना ने क्या चालाकी की है, यदि आप लोगों को याद होगा तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि ये इस माउंट एवरेस्ट पर एक कोविड नाइन्टीन संक्रमण रेखा खींच रहा है। मतलब कि चाइना ने एक बेतुकी बयानबाजी जारी की है जिसमें कि उसका ये कहना है कि जो पर्वतारोही जाते हैं माउंट एवरेस्ट की यात्रा पर चढ़ाई करते हैं, चाइना से भी जाते हैं और नेपाल से भी जाते हैं। ऐसे में नेपाल में कोरोना का जो संक्रमण फैल रहा है तो नेपाल के जो पर्वतारोही जो चढ़ाई पर गए हैं, वे चाइना से आने वाले पर्वतारोही से जब मिलेंगे तो संक्रमण इन्हें फैल सकता है। किन्हें फैल सकता है? चाइना के नागरिकों को। और चाइना के नागरिकों को फैलेगा तो जब ये इस पर्वत से नीचे उतरेंगे और अपने देश में जाएंगे तो ये संक्रमण को चाइना में फैला सकते हैं। मतलब आप ये सोचिए, ऐसा व्यक्ति, सॉरी, ऐसा व्यक्ति जो कि कोरोना का पेशेंट है, कोरोना पेशेंट को वैसे ही ऑक्सीजन की कमी हो रही है और इतनी ऊंचाई पर स्थित है ये माउंट एवरेस्ट। मतलब सोचने की बात है कि क्या वह व्यक्ति जो कि कोरोना से पीड़ित है वो माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करेगा भी? तो जो चाइना है इसका कहना है कि जो भी चढ़ाई करेंगे, जिधर नेपाल वाला एरिया है, नेपाल वाले एरिया से आप चढ़ाई कर सकते हैं, नेपाल के उधर वाला जो एरिया है जो कि चाइना का है, चाइना लग जाता है, वहाँ से कोई भी यात्रा नहीं करेगा, इसके लिए हम सुरक्षा बल नियुक्त कर रहे हैं। तो सीधे सीधे चाइना ये जताना चाह रहा है, जैसे कि अभी तक हम और आप तो यही जानते थे कि जो माउंट एवरेस्ट है ये नेपाल में है। चाइना ने ये बयान जारी किया कि कोई भी इधर नहीं आएगा, तो साफ साफ इसने दुनिया को ये जता दिया है कि ये जो माउंट एवरेस्ट है इसके इधर का हिस्सा हमारा है। I hope ये बात आप लोग समझ गए होंगे। तो चाइना की तो हमेशा से यही नीति रही है कि धीरे धीरे करके कब्जा करना और अंत में उसे हथिया लेना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के प्रबंधन के लिए महतारी दुलार योजना की शुरुआत की गई है? यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, ये है महतारी दुलार योजना। इसकी शुरुआत अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा की गई है और इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ राज्य में ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता कोरोना की वजह से इस दुनिया में नहीं रहे हैं और वे बच्चे अब अनाथ हो चुके हैं, तो इन बच्चों की पढ़ाई का खर्च अब राज्य सरकार उठाएगी, जिसमें कि कक्षा एक से आठवीं तक पाँच सौ रुपये प्रति माह और नौ से कक्षा नौवीं से लेकर के बारहवीं तक के बच्चों को एक हज़ार रुपये प्रति माह प्रदान करेगी छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। यदि हम बात करें छत्तीसगढ़ की तो इसकी राजधानी है रायपुर। रायपुर में स्थित है नया रायपुर, जिसका नाम बदल करके अटल नगर किया गया था। अटल नगर तब किया गया था जब यहाँ के मुख्यमंत्री ये हुआ करते थे रमन सिंह। अब कौन है? अब हैं भूपेश बघेल। राज्यपाल है अनुसुईया उइके। मुख्य न्यायाधीश हैं P R Ramachandran Menon. Important national park की यदि बात की जाए तो Achanakmar wildlife sanctuary, Indravati, Kanger घाटी और गुरु घासीदास नेशनल पार्क ये सभी स्थित हैं छत्तीसगढ़ में ही। छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में भारत का पहला गार्बेज कैफे खोला गया है, जबकि ई कचरा क्लिनिक, भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक ये स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में। ई लोक अदालत का आयोजन करने वाला पहला राज्य छत्तीसगढ़ है, जबकि वर्चुअल कोर्ट का आयोजन करने वाला पहला राज्य है उत्तर प्रदेश। हाल ही में मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य ये छत्तीसगढ़ ही बन गया है।
भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? तो हाल ही में जो रमेश पोवार है, ये बन गए हैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच। इनकी नियुक्ति किन के द्वारा की जाती है? तो जो क्रिकेट सलाहकार समिति होती है, जिसमें कि अभी तीन सदस्य शामिल हैं, सुलक्षणा नायक, मदन लाल और रुद्र प्रताप सिंह, इन्हीं के द्वारा रमेश पोवार की नियुक्ति की गई है महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में। यदि हम बात करें बीसीसीआई की तो इस, इसकी स्थापना हुई थी 1928 में, हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई महाराष्ट्र में, और इसके अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, जो कि उनतालीसवें क्रम के अध्यक्ष हैं, और सेक्रेटरी कौन है? जय शाह, जो कि अमित शाह जी के बेटे हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फॉर्च्यून के द्वारा दुनिया के 50 महान नेताओं की लिस्ट जारी की गई है, इसमें टॉप पर कौन है? तो इस टॉप 50 में भी टॉप पर रही हैं जेसिका अर्डन। ये कौन है? तो ये है न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर। ये हाल ही में न्यूजीलैंड की दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बनाई गई हैं। इन्हें दुनिया के टॉप 50 महान नेताओं की लिस्ट में टॉप पर रखा गया है। दूसरे स्थान पर है M R N A pioneers और तीसरे स्थान पर है पेपाल के सीईओ डैन शुलमैन। ये जो लिस्ट जारी की है, इसके अनुसार इसमें टॉप टेन में भारत की तरफ से एकमात्र व्यक्ति शामिल हैं। इनका नाम क्या है? अदार पूनावाला। अदार पूनावाला इस टॉप फिफ्टी में दसवें स्थान पर हैं। अदार पूनावाला ये है कौन? तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि स्थित है पुणे महाराष्ट्र में, इसके ये सीईओ हैं। अच्छा, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा कौन सी कोरोना वैक्सीन डेवलप की जा रही है? तो इसका नाम है कोविशील्ड, जबकि कोवैक्सीन ये डेवलप कर रहा है भारत बायोटेक। अगला क्वेश्चन है, किस टीम ने 2020-21 का फुटबॉल प्रीमियर लीग चैंपियनशिप ये अपने नाम किया है? तो हाल ही में जो मैनचेस्टर सिटी है, इसने लिसेस्टर सिटी को हरा करके 2020-21 का ये फुटबॉल प्रीमियर लीग की चैंपियनशिप अपने नाम कर ली है। और इस खेल का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? फीफा के द्वारा। फीफा जो कि पूरे वर्ल्ड में फुटबॉल के खेल को रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना हुई थी मई 1904 में। हेडक्वार्टर स्थित है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो। फुटबॉल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट ट्रॉफियां हैं, जैसे कि DCM Durand Rovers Santosh Subroto Mukherjee cup, sir Ashutosh Mukherjee cup, ये सभी रिलेटेड हैं फुटबॉल से ही। इसके अलावा हाल ही में फीफा के द्वारा दो राज्यों के जो फुटबॉल फेडरेशन है, एक तो है पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन, दूसरा है चाड फुटबॉल फेडरेशन, इन्हें निलंबित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी किए गए सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले टॉप टेन एथलीट में कौन टॉप पर है? तो हाल ही में फोर्ब्स ने ये नई लिस्ट जारी की है 2021 की। इस नई लिस्ट के अनुसार दुनिया में टॉप टेन एथलीट जो कि सबसे ज़्यादा कमाई करते हैं, इसमें टॉप पर हैं कोनोर मैग्नीगोर। ये है कौन? तो ये आयरलैंड के एक दिग्गज मिक्स्ड मार्शल आर्ट फाइटर हैं। लास्ट ईयर ये सोलहवें स्थान पर रहे हैं, लेकिन इस साल ये सबसे ज़्यादा कमाई के साथ इसमें पहले स्थान पर आ गए हैं। तो इस top ten highest paid athlete की लिस्ट में एम सी ग्रेगर एक सौ एक सौ अस्सी मिलियन डॉलर की कमाई के साथ टॉप पर हैं। ये सालाना इनकम है। नंबर टू पर है लियोनल मेसी, जो कि एक फुटबॉलर हैं 123 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ। और तीसरे स्थान पर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो 120 मिलियन डॉलर की कमाई के साथ। देखिए, जो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, ये पुर्तगाल के स्टार फुटबॉलर हैं और लास्ट ईयर जून में ही ये रैंकिंग जारी की गई थी कि दुनिया के पहले अरबपति फुटबॉलर ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो ही हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस ये कब मनाया गया, यानी कि इंटरनेशनल फैमिली डे? तो ये भी हाल ही में मनाया गया है पंद्रह मई को। तो अंतर्राष्ट्रीय समुदायों से परिवार के संबंध के महत्व को दर्शाने के लिए हर साल ये दिवस मनाया जाता है। इस बार ये जो दिवस मनाया गया इसकी थीम थी फैमिलीज एंड न्यू टेक्नोलॉजीज, यानी कि परिवार और नई तकनीक। मई मंथ का ही एक और इम्पोर्टेंट डे है, ग्यारह मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे, यानी कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। और इस बार की इसकी थीम थी एक सतत विकास के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, यानी कि science and technology for a sustainable development. कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर जोस जे कट्टूर था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ब्लैक फंगस रोगियों का इलाज फ्री में करने की घोषणा की है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.